हेलो फ्रेंस इस वीडियो में बात करने वाले हैं वाटसब कस्टमर केर से कैसे कंटेक्ट करें पर उससे पहले मीरे नाम जान लीची मेरे नाम गीता और आप देखरें टेक्निकल गीता यूटूब चैनल तो सबसे पहले हम लोग वाटसब को ओपन करेंगे और वहाँ से हम लोग customer care से बात करेंगे सबसे पर वर्टसम को open करते हैं open करने के बाद सबसे उपर 3 dot मिल जाते हैं यहाँ पर आपको click करना है यहाँ पर आपको setting पर select करना है उसके बाद आपको help का option देखने को मिल जाता है यहाँ आपको help पर select करना है उसके बाद next page उपन हो जाता है यहाँ पर contact us पर आपको click करना है उसके बाद फिर next page उपन हो जाता है यहाँ पर आपको अपनी problem लिखने है और screenshot को add करना है तो सबसे पहले हम अपनी problem को लिख लेते हैं यहाँ पर screenshot आपको पहले ही लेके रखना है अपनी problem का जो भी अपकी problem होगी जहां कोई error आ रहोगा कुछ भी तो यहां पर लिख लेते हैं my worship is not working आप अपनी issue लिख सकते हैं जो भी लिखना है आपको English में लिखना है यहां पर लिखने के बास gallery में आपको अपनी screenshot को add कर लेना है तो यहां से मैं कोई photo add कर लेती हूं जो नहीं तो आपको नीचे को option देखने को मिल जाता है this does not answer my question यहां पे आपको select करना है next page open हो जाएगा और यहां पर आपको Gmail का option देखने को मिल जाता है इस पे आपको Gmail को select करना है Gmail को Select करने के बाद आप Gmail पे Move हो जाते हो जैसे आप Gmail पे Move होते हो यहां पे आपको अपकी Problem जो अपने Quotions लिखा था वो वाला सारा कुछ ScreenShot अच्छी तरह से आप रीड कर सकते हो उसके बाद आपको Gmail मिल जाती है जो WhatsApp की है यहां पर अपनी email से वारा सारा कुछ चेक कर सकते हो WhatsApp की और अपनी email सारा message read कर सकते हो सब कुछ read करने के बाद सबसे ओपर arrow का निशान मिलता है और यहां से आप send कर सकते हो तो इस तरह आप customer care से बात कर सकते हो